वैसे तो दोस्तों मैं आप लोगों के लिए बहुत से न्यू कंटेंट्स के ऊपर, न्यू टॉपिक्स के ऊपर वीडियोस लाता रहता हूँ। और फाइनली दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सबको iOS 14 की जो रिसेंट पैनल देखने को मिलता है उसके बारे में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कैसे हम लोग Redmi के डिवाइस में या फिर Xiaomi के डिवाइस में इसे एनेबल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसे एनेबल करने से पहले सबसे पहली कंडीशन ये है कि हमारे फ़ोन में जो लेटेस्ट जो लॉन्चर देखने को मिलता है वो आप लोगों के फ़ोन में लेटेस्ट वर्जन होना चाहिए, अल्फ़ा वाला वर्जन होना चाहिए, जिसमें हमें रिसेंट ट्रे की ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसमें हमें रिसेंट रिसेंट ट्रे वाली हॉरिजॉन्टल वाली ऑप्शन देखने को मिल जाता है अगर आपके पास Redmi की डिवाइस है या फिर पोको की डिवाइस है। Redmi के डिवाइस में तो हम लोग सिंपली एक APK को इंस्टॉल करके अपने फ़ोन में लेटेस्ट लॉन्चर को इंस्टॉल कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं। लेकिन पोको के डिवाइस के लिए दोस्तों आप लोगों को दूसरी मेथड है। तो अगर आप लोग पोको के डिवाइस में इस iOS 14 वाली लॉन्चर को अपने फ़ोन में इनेबल करना चाहते हैं तो आप लोग मेरी वो वाली वीडियो को ज़रूर चेकआउट कर लेना, जिसका लिंक मैं ऊपर आई बटन में या फिर डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ कि पोको लॉन्चर में कैसे हम लोग MIUI सिस्टम लॉन्चर को इनेबल करेंगे। Poco X2, Poco X3 या फिर Redmi K20 Pro, ऐसी कोई सी भी डिवाइस जिसमें हमें पोको लॉन्चर देखने को मिलता है। तो मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे हम लोग iOS 14 वाली या फिर iOS की जो कंट्रोल, iOS की जो रिसेंट मेनू या रिसेंट पैनल देखने को मिलता है उसे कैसे हम लोग अपने फ़ोन में इनेबल करेंगे। तो देख सकते हो आप लोग अरेंज आइटम इन रिसेंट में जो हमें हॉरिजॉन्टल वाला ऑप्शन देखने को मिलता है, हम लोगों को ये वाली लॉन्चर चाहिए। तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, या फिर मैं पहले भी काफ़ी सारी वीडियोस बना चुका हूँ, आप लोग मेरी वहाँ से भी फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपके फ़ोन में लॉन्चर अपडेट होना चाहिए, जिसमें हमें हॉरिजॉन्टल वाली ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को या फिर हमारे फ़ोन को यहाँ पर रूट होना मैंडेट है। अगर दोस्तों ये दो चीज़, ये दो क्राइटेरिया हमारे फ़ोन में नहीं है तो हम, हम लोग iOS 14 वाली रिसेंट पैनल को अपने फ़ोन में इनेबल नहीं कर सकते हैं। और दोस्तों जब ये दोनों फीचर्स, दोनों क्राइटेरिया हमारे फ़ोन में एलिजिबल हो, तब दोस्तों हमारे फ़ोन में लेटेस्ट वर्जन MIUI की होनी चाहिए। MIUI 12 पे आप लोग रन कर रहे हो और हमारे फ़ोन में MIUI 12 की लेटेस्ट वर्जन होना चाहिए। अब दोस्तों मैं आप लोगों को यहाँ पर अपने फ़ोन में इनेबल करके दिखाने वाला हूँ, चाहे आपके पास पोको X2 हो, पोको X3 हो या फिर आपके पास Redmi की डिवाइस हो। तो हमें ये दो फाइल की ज़रूरत पड़ती है, एक लेटेस्ट वर्जन की लॉन्चर वाली लेटेस्ट वर्जन और एक हमें iOS की मैजिक मॉड्यूल देखने को मिलता है जिप फाइल। तो ये दोनों फाइल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहाँ से फाइल को डाउनलोड कर लेना। डिस्प्ले में आप लोग को जो स्क्रीन पर देखने को मिल रहा है लॉन्चर, जो मोड देखने को मिल रहा है वो डिफरेंट मोड है, लेकिन मैं ओरिजिनल फाइल की लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप लोग वहाँ से चेकआउट करना है। इसके बाद दोस्तों हम लोग मैजिक मैनेजर यूज़ करेंगे और मॉड्यूल्स में जाने के बाद हम लोग जो iOS की मैजिक्स मॉड्यूल देखने को मिलता है, जो iOS की iOS 14 की रिसेंट मेन्यू वाला जो मॉड्यूल है, जिससे अभी मैं अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर रहा हूँ, आप लोगों को यही फाइल को अपने फ़ोन में मैजिक्स मॉड्यूल से यहाँ पे इंस्टॉल करना। उसके बाद आप लोगों को अपने फ़ोन को यहाँ से रिबूट कर देना। रिबूट करने के बाद दोस्तों आपके पास Xiaomi की कोई सी भी डिवाइस हो, पोको की डिवाइस हो, Redmi की डिवाइस हो, उसमें हमें iOS 14 की रिसेंट मेनू की ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाएगा।
उसके बाद जब भी आप लोग अपने फ़ोन में रिसेंट मेनू को ओपन करेंगे, देख सकते हैं जो हॉरिजॉन्टल वाला ऑप्शन हमारे फ़ोन में इनेबल है, आप लोग को हॉरिजॉन्टल वाले ऑप्शन को इनेबल कर देना है। अगर आप लोग miui12 वाले लॉन्चर की सेटिंग में रहेंगे, मतलब miui 12 की जो वर्टिकल वाले ऑप्शन देखने को मिलता है, अगर आप लोग उस पर रहेंगे, वर्टिकल वाला रिसेंट मेन्यू में रहेंगे, तो आपके फ़ोन में ये वाली iOS 14 की लॉन्चर, iOS 14 की रिसेंट मेन्यू काम नहीं करेगा। आपको उसके लिए आपकी जो रिसेंट आइटम है उसे आप लोग को हॉरिजॉन्टल करना होगा। उसके बाद जो मेथड मैं आप लोग को यहाँ पे बताया हूँ, सेम मेथड आप लोगों को अपने फ़ोन में फॉलो कर लेना है, सेम स्टेप्स को फॉलो करना है। उसके बाद दोस्तों आप लोग भी अपने फ़ोन में इस iOS 14 की रिसेंट मेन्यू को इनेबल कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों मैं इसके इसके अलावा दोस्तों मैं आप लोगों को और भी बहुत से और दोस्तों इस तरह से आप लोग अपने किसी भी Xiaomi के डिवाइस में iOS 14 वाले रिसेंट मेन्यू को इनेबल कर सकते हैं। सिंपल है दोस्तों, इसे अपने फ़ोन में इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले हमारे जो लॉन्चर वर्जन है वो लेटेस्ट होना चाहिए, जिसमें हमें हॉरिजॉन्टल वाली ऑप्शन रिसेंट देखने को मिल जाता है। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को अपने फ़ोन को रूट करना होगा मैजिस्क मॉड्यूल, क्योंकि हम लोग मैजिस्क मॉड्यूल को यहाँ पर इंस्टॉल करने वाले हैं। और उसके बाद दोस्तों आपके फ़ोन में इस मॉड्यूल को मैजिस्क मैनेजर के थ्रू इंस्टॉल करना है। सिंपली आप लोग को यही कुछ काम करना है। उसके बाद आप लोग अपने फ़ोन में इस लॉन्चर को, इस लॉन्चर में रिसेंट मेन्यू को इनेबल कर सकते हैं, यानी iOS 14 की रिसेंट मेन्यू को इनेबल कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना, ताकि मैं ऐसी कोई भी इंटरेस्टिंग वीडियोस को अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले देखने को मिल जाए और आप लोग भी अपने फ़ोन में ये सब नई कंटेंट, नई टॉपिक वगैरह की वीडियोस पा सकें और आप लोग अपने फ़ोन में ये सारे फीचर्स को यूज़ कर सकें। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ ग्रेट डे।